Seed Technology का नेक्स्ट लेक्चर है detection of genetically modified crops, transgene contamination in non GM crops. तो सबसे पहले जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स या जीएम क्रॉप्स क्या होती हैं ये आपको पता होना चाहिए। तो ऐसी फसलें या क्रॉप्स जिनमें एक नए जीन को समावेशित करके, तो हम लोग क्या करते हैं, जो जीनोम होता है फसलों का उसमें कोई नया जीन या न्यू जीन जो है वो इंट्रोड्यूस करवा देते हैं, समावेशित करवा देते हैं। उससे होता क्या है, इनका जो जीनोम है वो रूपांतरित हो जाता है या मॉडिफाइड हो जाता है। ठीक है, तो इस प्रकार जो हमें फसलें या क्रॉप्स प्राप्त होती हैं उनको जीएम क्रॉप्स या जीएम फसलें कहा जाता है या जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स कहा जाता है। अब ये जो नया जीन हमने समावेशित करवाया है या इंट्रोड्यूस करवाया है, ये जीन क्या करेगा, अभिव्यक्त होगा, इसका एक्सप्रेशन होगा, और जब ये जीन एक्सप्रेस करेगा, अभिव्यक्त होगा, तो एक नई प्रोटीन या न्यू प्रोटीन जो है वो बनाएगा, और ये नई प्रोटीन जीएम फसल के अंदर या जीएम क्रॉप के अंदर एक न्यू ट्रेट या एक नया लक्षण जो है वो उत्पन्न कर देती है। ठीक है, तो ये होती हैं genetically modified crops. For example या उदाहरण के लिए अगर आपने देखें तो आपने नाम सुना होगा बीटी कपास या बीटी कॉटन का। ठीक है, जो कि इंसेक्ट्स के प्रति या जो लार्वा होता है इंसेक्ट्स का उनके प्रति रेजिस्टेंट एक कॉटन है। तो इसमें बीटी जीन जो है बैसिलस थुरिंजिएंसिस एक बैक्टीरिया है जिससे एक जीन को समावेशित इसमें करवाया जाता है। इसके अलावा सुनहरा धान गोल्डन राइस जो है, तो इसमें बीटा कैरोटीन को एक्सप्रेस करवाया जाता है किसमें, जो धान है उसके एंडोस्पर्म के अंदर या भ्रूणपोष के अंदर, जिससे जो धान है या चावल है वो पीले रंग का हो जाता है, जिसको सुनहरा धान या गोल्डन राइस कहा जाता है। इसके अलावा एक और एग्जाम्पल आपको ध्यान में रखना है, राउंड अप रेडी सोयाबीन। तो ये तीन एग्जाम्पल्स हैं जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स की। अब हमें करना है जीएम डिटेक्शन। तो जो क्रॉप है वो जेनेटिकली मॉडिफाई हुई है या नहीं, आनुवंशिक रूप से रूपांतरित हुई है या नहीं, इसका पता लगाना ही जीएम डिटेक्शन कहलाता है। तो जीएम डिटेक्शन क्या है, यह निर्धारित करना कि जो दी गई फसल है या दी गई जो क्रॉप है या उसका जो प्रोडक्ट या उत्पाद है वो आनुवंशिक रूप से रूपांतरित हुआ है या नहीं, या जेनेटिकली मॉडिफाई हुआ है या नहीं, इसका पता लगाना ही क्या कहलाता है, जीएम डिटेक्शन कहलाता है। अब अगर हम नग्न आंखों से देखें या नेक्ड आई से अगर हम अपने देखें तो हम लोग ये नहीं बता सकते कि जीएम फसल कौन सी है या जीएम क्रॉप कौन सी है और सामान्य फसल या नॉर्मल क्रॉप कौन सी है। तो इन दोनों के अंदर विभेदन करना या डिफ्रेंशिएशन करना संभव नहीं है। ठीक है, तो जीएम डिटेक्शन जो है उसकी आवश्यकता क्या हो, क्यों होती है, या जीएम डिटेक्शन की आवश्यकता कौन-कौन सी एजेंसीज या संस्थाओं को पड़ती है, तो ये आपको पता होना चाहिए। तो इसमें जीएम डेवलपर्स यानी कि जो जीएम क्रॉप्स को डेवलप करते हैं या फसलों को बनाते हैं, जीएम फसलों को, उनको इसकी आवश्यकता पड़ती है। दूसरा, सीड कंपनीज, जो बीज कंपनियां होती हैं उनको भी जीएम डिटेक्शन की आवश्यकता पड़ती है। इसके अलावा फूड एंड फीड इंडस्ट्रीज जो होती हैं, यानी कि जो कैटल्स के लिए फीड बनाती हैं, या जो फ़ूड बनाती हैं ह्यूमन कंजप्शन के लिए तो ये जो इंडस्ट्रीज़ हैं, इनको आवश्यकता पड़ती है जीएम डिटेक्शन की। इसके अलावा एनफोर्समेंट अथॉरिटीज़ या कॉम्पिटेंट अथॉरिटीज़ जो होती हैं, यानी कि जो किसी रूल को या नियम को लागू करवाने के लिए रिस्पॉन्सिबल होती हैं, उनको एनफोर्समेंट अथॉरिटीज़ बोलते हैं तो इनको भी जीएम डिटेक्शन की जो आवश्यकता है वो पड़ती है। उसके बाद जीएम डिटेक्शन की मेथड्स कौन कौन सी हैं? तो इनकी जो मेथड्स हैं उसके दो मेन बेसिस होते हैं या दो मुख्य आधार होते हैं। एक तो है डीएनए आधारित विधियाँ या डीएनए बेस्ड मेथड्स जिनमें डीएनए को डिटेक्ट किया जाता है, और दूसरा है प्रोटीन आधारित विधियाँ या प्रोटीन बेस्ड मेथड जिसमें प्रोटीन का पता लगाया जाता है। तो सबसे पहले डीएनए आधारित विधियाँ या डीएनए बेस्ड मेथड्स की बात करें तो इसमें क्या किया जाता है, जो विदेशी डीएनए होता है या हम कह सकते हैं विदेशी जीन या फॉरेन जीन जो हम इंट्रोड्यूस करवाएँगे जी फ़सल के अंदर या क्रॉप के अंदर, तो इसमें विदेशी जो जीन या डीएनए होता है उसका पता लगाया जाता है इस विधि के अंदर। तो इसमें केवल एक ही विधि जो है वो हम लोग करेंगे, जिसको बोलते हैं पीसीआर बेस्ड टेस्ट या पीसीआर के ऊपर आधारित जो परीक्षण होता है वो हम लोग करेंगे। दूसरा है प्रोटीन आधारित विधियाँ या प्रोटीन बेस्ड मेथड्स। तो इसमें जो विदेशी जीन है उसकी अभिव्यक्ति होती है, उसका एक्सप्रेशन होता है और उसकी एक्सप्रेशन से एक नई प्रोटीन या न्यू प्रोटीन जो है वो जीएम फसल के अंदर बनती है, जो उसको नया लक्षण देती है। तो इस नई प्रोटीन का जो डिटेक्शन है या पता लगाया जाता है वो इन मेथड्स के अंदर या विधियों के अंदर लगाया जाता है। तो इसमें क्या करते हैं हम लोग, दो मेथड्स या दो विधियों का उपयोग हम लोग करते हैं। तो दो विधियों के बारे में पढ़ेंगे। एक तो है लेटरल फ्लो स्ट्रिप मेथड और दूसरी है एलिजा टेस्ट। तो हम लोग इसको स्टार्ट करते हैं अभी। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे पीसीआर बेस्ड टेस्ट। तो पीसीआर के ऊपर आधारित जो परीक्षण है उसमें हम लोग पीसीआर का यूज करते हैं। तो पीसीआर क्या होती है, पॉलीमरेज चेन रिएक्शन से इसको बोलते हैं। इस तकनीक में हम लोग क्या करते हैं, हमारे पास एक डीएनए का एक टुकड़ा होता है या खंड होता है जिसका क्षार क्रम हमें पता होता है या ज्ञात होता है। तो <clears throat> DNA के ज्ञात क्षार क्रम वाले या नॉन बेस सीक्वेंस वाले एक खंड या जो फ्रेगमेंट है उसका मल्टीप्लिकेशन किया जाता है या गुणन किया जाता है, ठीक है। और जब पीसीआर के द्वारा उसका गुणन करते हैं तो हमें उसकी मिलियंस ऑफ the copies या करोड़ों की संख्या में जो उसकी प्रतियां हैं वो हमें प्राप्त हो जाती हैं। तो इस तकनीक के, के अंदर हम लोग एक मशीन का उपयोग करते हैं जिसको पीसीआर मशीन कहा जाता है, और इस पीसीआर मशीन का विशेष नाम है थर्मोसाइक्लर्स। तो ये थर्मोसाइक्लर्स मार्केट के अंदर अवेलेबल होते हैं, तो मार्केट से हम लोग इसको परचेज कर सकते हैं। तो पीसीआर के अंदर हम क्या करते हैं अभी, एक ज्ञात डीएनए जो क्रम होता है या नॉन डीएनए सीक्वेंस होता है उसका पॉलीमराइजेशन या बहुलकीकरण करते हैं। तो इसके लिए हमें क्या चाहिए होता है, एक तो डीएनए प्राइमर्स चाहिए होते हैं और एक हमें टैक डीएनए पॉलीमरेज जो है वो रिक्वायर्ड होता है। तो इन दोनों के उपयोग से हम लोग बिलियंस ऑफ द कॉपीज जो हैं, करोड़ों की संख्या में जो प्रतियां हैं इस डीएनए सीक्वेंस की वो बना सकते हैं।
चलिए, अब इस मेथड के अंदर पीसीआर बेस्ड जो मेथड है, उसमें कौन कौन से स्टेप्स होते हैं, क्या कुछ हम लोग करते हैं। तो हमें क्या करना है, अभी प्लांट टिश्यू सैंपल जो है, जो पादप उत्तक का नमूना हमारे पास है, उसमें से हमें डीएनए को एक्सट्रैक्ट करना है, डीएनए को पृथक कर लेना है इस पादप उत्तक की कोशिकाओं से। डीएनए को पृथक करने के बाद फिर हम क्या करवाएंगे, पीसीआर करवाएंगे। और पीसीआर जब हम करवाते हैं तो डीएनए जो हमने आइसोलेट किया था, पृथक किया था, जो कि बहुत थोड़ी मात्रा में होता है, जब हम पीसीआर करवाते हैं तो बहुत बड़ी मात्रा में हमें प्राप्त हो जाता है, उसकी जो कॉपीज़ हैं या प्रतियां हैं। तो इस प्रकार से एम्पलीफाइड डीएनए हमें प्राप्त होता है। अब ये जो एम्पलीफाइड डीएनए है, अब हम क्या करेंगे, डीएनए प्रोब का उपयोग करेंगे और डीएनए प्रोब के उपयोग से हम लोग जो फॉरेन जीन होता है या विदेशी जीन है उसका डिटेक्शन करेंगे या उसका पता लगाएंगे। अब डीएनए प्रोब क्या होती है ये आपको पता होना चाहिए। तो ये एक सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए खंड होता है या सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए फ्रैगमेंट होता है, जिसका जो फाइव डैश एंड है या फाइव डैश जो सिरा होता है वो क्या होता है, रेडियो लेबल्ड होता है या रेडियो सक्रिय चिन्हित होता है। अब इस डीएनए खंड का जो क्षार क्रम है या बेस सीक्वेंस है वो विदेशी जीन के क्षार क्रम के संपूरक होता है, यानी कि जो फॉरेन जीन होता है उसका जो बेस सीक्वेंस होता है उसके ये कंप्लीमेंट्री होता है, इसका मतलब उसके साथ ये बाइंड कर सकता है या उसके साथ ये जुड़ सकता है। तो आप देख सकते हो डायग्राम के अंदर ये एक डीएनए खंड है, सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए खंड है, इसका जो फाइव डैश एंड है आप देख सकते हो रेडियो लेबल्ड है या रेडियो सक्रिय चिन्हित है, ठीक है। और ये एक है क्या, एक डीएनए स्ट्रेच है या डीएनए का खंड है। इसका जो क्षार क्रम होगा या बेस सीक्वेंस होगा वो कंप्लीमेंट्री होगा या संपूरक होगा किसके, फॉरेन जीन के या विदेशी जीन के। तो ये होता है डीएनए प्रोब। तो उसके बाद फिर हम लोग क्या करते हैं, एक तकनीक यूज करते हैं वेस्टर्न ब्लॉटिंग। तो वेस्टर्न ब्लॉटिंग तकनीक का उपयोग करके ये जो डीएनए प्रोब है इसको हम लोग डिटेक्ट कर सकते हैं या इसका पता लगा सकते हैं। तो इस प्रकार से हम लोग ये पता लगा सकते हैं कि जो जीएम क्रॉप है वो वास्तव में जीएम है, यानी कि जेनेटिकली मॉडिफाई हुई है या नहीं। उसके बाद दूसरी मेथड हम लोग करेंगे लेटरल फ्लो स्ट्रिप मेथड। तो इसमें हम लोग लेटरल फ्लो स्ट्रिप का उपयोग करते हैं। तो ये होती क्या है, ये एक स्ट्रिप होती है, इस स्ट्रिप पर विशिष्ट जगहों पर या स्पेसिफिक प्लेसेस पर एंटीबॉडीज जुड़ी हुई रहती हैं, ठीक है। एंटीबॉडीज जो हैं वो अटैच रहती हैं या जुड़ी हुई रहती हैं विशिष्ट स्थानों पर, सभी सभी जगहों पर नहीं बल्कि विशिष्ट स्थानों पर। ये जो एंटीबॉडीज हैं ये वांछित प्रोटीन के संपूरक होती हैं, जो डिजायर्ड प्रोटीन होती है हमारी उसके ये कंप्लीमेंट्री होती हैं। इसका मतलब उस प्रोटीन के साथ ये एंटीबॉडीज बाइंड कर सकती हैं, क्योंकि हम लोग इस मेथड के अंदर प्रोटीन का डिटेक्शन करना चाहते हैं या प्रोटीन का पता लगाना चाहते हैं, तो इसलिए ये जो एंटीबॉडीज हैं वो प्रोटीन के कंप्लीमेंट्री या संपूरक होती हैं। तो आप ये देख सकते हो ये लेटरल फ्लो स्ट्रिप है। इसमें आपको दो विशिष्ट स्थान या स्पेसिफिक प्लेसेस दिखाई देंगे। एक तो पिंक लिखा हुआ है जिस पे और दूसरा कलरलेस लिखा हुआ है। जो पिंक लिखा हुआ है यहाँ पर ऑरम लेबल्ड या ऑरम से चिन्हित जो एंटीबॉडीज हैं वो अटैच रहती हैं या जुड़ी हुई रहती हैं। और दूसरा है कलरलेस। कलरलेस जो इसका पार्ट है वहाँ पर जो नॉर्मल एंटीबॉडीज़ हैं या बिना चिन्हित जो एंटीबॉडीज़ हैं या यहाँ पे अटैच रहती हैं या जुड़ी हुई रहती हैं। तो ये है अभी लेटरल फ्लो स्ट्रिप। अब हम इसको यूज़ कैसे करेंगे? तो मेथड या विधि की अगर हम बात करें तो हम लोग जैसे मान लीजिए पत्ती है या लीफ है पौधे की, तो उसमें से हम लोग क्या करेंगे, सैंपल को एक्सट्रैक्ट करेंगे या जो नमूना है उसको पृथक कर लेंगे। और पृथक करने के बाद इस सैंपल को हम लोग क्या कर लेते हैं, एक एक्सट्रैक्शन ट्यूब के अंदर, जो कि एक टेस्ट ट्यूब ही होती है, उसके अंदर इस सैंपल को डाल लेते हैं। अब हम क्या करेंगे, जो लेटरल फ्लो स्ट्रिप है हमारी, उस लेटरल फ्लो स्ट्रिप को का जो वन बाई फोर पार्ट होता है, ठीक है, उसको डिप करेंगे या इसके अंदर डुबोएँगे। एक बटे चार भाग जो है इस लेटरल फ्लो स्ट्रिप का उसको डुबो के रखेंगे किसके अंदर, इस एक्सट्रैक्शन ट्यूब के अंदर, ठीक है। अब होगा क्या, ये जो सैंपल है इस सैंपल के अंदर क्या होता है, जो प्रोटीन है वो उपस्थित होती है। अब ये सैंपल जो है वो ऊपर की तरफ ट्रैवल करेगा, इस लेटरल फ्लो स्ट्रिप पर ऊपर की तरफ क्या करता है, ये ट्रैवल करता है। यदि सैंपल में, जो सैंपल हमारे पास है एक्सट्रैक्शन ट्यूब के अंदर, उस सैंपल के अंदर अगर वांछित प्रोटीन उपस्थित है, जो डिजायर्ड प्रोटीन है, अगर वो प्रेजेंट है, तो क्या करेगी वो ऑरम लेबल्ड जो एंटीबॉडीज होती हैं, ठीक है, ऑरम लेबल्ड एंटीबॉडीज कहाँ पे होती हैं, इस पिंक जो पिंक जो एरिया है इसके अंदर उपस्थित होती हैं ऑरम लेबल्ड एंटीबॉडीज। तो जो वांछित प्रोटीन है, डिजायर्ड प्रोटीन है, वो ऑरम लेबल्ड एंटीबॉडीज के साथ बाइंड हो जाती है, ठीक है। तो इस प्रकार क्या बनता है भाई, एंटीबॉडी प्रोटीन कॉम्प्लेक्स बन जाता है या एंटीबॉडी प्रोटीन जटिल बन जाता है, ठीक है। और ये जो प्रोटीन है, ये जो जटिल बना है या कॉम्प्लेक्स बना है, ये ऊपर की तरफ मूव करने लगता है या ऊपर की तरफ गति करने लगता है। इसका मतलब ऊपर की तरफ मतलब क्या होगा, ये जो पिंक एरिया है इससे ऊपर की तरफ मूव करना स्टार्ट कर देता है इस सैंपल में जो सोल्यूशन है इसके साथ साथ। तो आप देख सकते हो जो प्रो, वांछित प्रोटीन है या डिजायर्ड प्रोटीन है, मान लीजिए सैंपल में उपस्थित है, तो ये बाइंड हो जाएगी किसके साथ, ऑरम लेबल्ड एंटीबॉडी के साथ, और ये move upward on the strip, जो स्ट्रिप है उसके ऊपर ये ऊपर की तरफ गति करना शुरू कर देगी। अब <clears throat> होगा क्या, जो एंटीबॉडी प्रोटीन कॉम्प्लेक्स है या जटिल है, ये स्ट्रिप के ऊपर या स्ट्रिप के बिल्कुल अपर साइड में एक जो स्पेसिफिक प्लेस मैंने बताया था आपको, एक विशिष्ट जगह बताई थी जहां पर एंटीबॉडीज उपस्थित थी, उन एंटीबॉडीज के साथ ये बाइंड हो जाएगी और क्या बन जाएगा, एंटीबॉडी प्रोटीन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स या एंटीबॉडी प्रोटीन एंटीबॉडी जटिल जो है वो बन जाता है, ठीक है। अब होता क्या है, वो ऊपर ऊपर वाला जो स्पेसिफिक प्लेस है या विशिष्ट जगह है, वहां पर एक पिंक कलर की या एक गुलाबी रंग की रेखा जो है वो बन जाती है। तो ये जो गुलाबी रंग की रेखा है वो क्या प्रदर्शित करती है, वो ये प्रदर्शित करती है कि जो फसल है या क्रॉप है वो आनुवंशिक रूप से रूपांतरित हो चुकी है या जेनेटिकली मॉडिफाई हो चुकी है, ठीक है। तो आप देख सकते हो जो प्रोटीन और ऑरम लेबल एंटीबॉडीज का जटिल है ये इस एंटीबॉडी के साथ बाइंड होके एंटीबॉडी प्रोटीन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स बना लेता है और इस कॉम्प्लेक्स के बनने की वजह से ही ये जो प्लेस है यहाँ पर एक पिंक कलर की लाइन या गुलाबी रंग की जो रेखा है वो प्रकट होती है, जो कि ये बताती है कि फसल हमारी आनुवंशिक रूप से रूपांतरित है या क्रॉप जो है वो जेनेटिकली मॉडिफाई है।
उसके बाद तीसरा टेस्ट जो हम लोग करेंगे वो है एलिजा टेस्ट। एलिजा की फुल फॉर्म आपसे एग्जाम के अंदर पूछी जा सकती है, तो इसकी फुल फॉर्म है enzyme linked immune sorbent assay, ठीक है। अब इसमें होता क्या है, इसमें एक प्लेट हम लोग लेते हैं और उस प्लेट के ऊपर एंटीबॉडीज़ की परत को चढ़ा लेते हैं, ठीक है। मान लीजिए ये एक प्लेट है और इस प्लेट के ऊपर हम लोग क्या करेंगे, लेप चढ़ाएंगे किसका, एंटीबॉडीज़ का। तो आप देख सकते हो ये सरफेस है प्लेट की और इसके ऊपर हमने एंटीबॉडीज़ का लेप जो है वो चढ़ा लिया है। अब हम क्या करेंगे, इस प्लेट को एंटीजन युक्त सैंपल में डुबोते हैं। तो ये मान लीजिए हमारे पास एक बीकर है और इस बीकर के अंदर एंटीजन उपस्थित है, तो ये एंटीजन कंटेनिंग सैंपल हो गया। अब इस सैंपल के अंदर हम लोग प्लेट को डुबोते हैं। तो प्लेट को जब हम डुबोएंगे तो अगर इस सैंपल के अंदर एंटीजन उपस्थित है या हम कह सकते हैं जो डिजायर्ड प्रोटीन है या वांछित प्रोटीन उपस्थित है, तो ये वांछित प्रोटीन इस प्लेट की सतह पर जो एंटीबॉडीज उपस्थित थी उनके साथ बाइंड हो जाएगी। तो आप देख सकते हो एंटीजन एंटीबॉडी एंटीजन कॉम्प्लेक्स बन जाएगा। तो ये प्रोटीन है जो कि एंटीबॉडी के साथ बाइंड हो चुकी है और ये सरफेस है किसकी, इस प्लेट की सरफेस है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, ये जो प्लेट है इसको हम एंजाइम से लिंक्ड एंटीबॉडी के विलयन में डुबोते हैं, ठीक है। जो एंजाइम है वो जुड़े हुए होते हैं किसके साथ, एंटीबॉडीज के साथ। तो आप देख सकते हो solution of enzyme linked antibodies, इस विलयन के अंदर एंजाइम लिंक्ड एंटीबॉडीज का एंटीबॉडीज उपस्थित हैं। इस प्लेट को हम लोग क्या करते हैं फिर इस एंजाइम लिंक्ड एंटीबॉडीज के विलयन के अंदर भिगो देते हैं या डुबो देते हैं। तो होगा क्या, जो एंजाइम लिंक्ड एंटीबॉडीज हैं वो प्रोटीन के साथ बाइंड हो जाएंगी। तो आप देख सकते हो antigen antibody antibody antigen antibody complex जो है वो बन जाएगा। तो ये सरफेस है किसकी, इस प्लेट की। इस प्लेट के ऊपर एंटीबॉडी जुड़ी हुई है और उसके साथ प्रोटीन जो डिजायर्ड प्रोटीन है या वांछित प्रोटीन है वो भी इसके साथ अटैच हो चुकी है। अब क्या होगा, इस विलयन के अंदर जो एंजाइम लिंक्ड एंटीबॉडीज होंगी वो भी इस प्रोटीन के साथ जुड़ जाएंगी, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, अब इस प्लेट को हम लोग सबस्ट्रेट के विलयन में डुबोते हैं। जो अभिकारक का विलयन होता है उसके अंदर इसको डिप करते हैं। ये जो सबस्ट्रेट होता है ये एंजाइम के साथ क्रिया करेगा या अभिक्रिया करेगा, रिएक्शन करेगा और एक रंगीन उत्पाद या कलर्ड प्रोडक्ट देता है। तो आप देख सकते हो इस बीकर के अंदर हमने सबस्ट्रेट का विलयन लिया हुआ है और इस प्लेट को हमने इस विलयन के अंदर डुबो दिया है। तो होगा क्या, जो एंजाइम है जो किस पर अटैच है, इस प्लेट के ऊपर अटैच है, ये एंजाइम इस विलयन के अंदर उपस्थित सबस्ट्रेट यानी कि जो अभिकारक है जो कि कलरलेस है उसके साथ अभिक्रिया करेगा और प्रोडक्ट या उत्पाद बनाएगा, जो कि जो प्रोडक्ट कैसा होगा, कलर्ड होगा या रंगीन होगा, ठीक है। तो कलरलेस विलयन जो होता है सबस्ट्रेट का, जब हम प्लेट को इसमें डुबोते हैं तो ये कलरलेस विलयन या जो रंगहीन विलयन है ये रंगीन विलयन के अंदर या कलर्ड सॉल्यूशन के अंदर परिवर्तित हो जाता है। तो अगर विलयन रंगीन हो रहा है, कलर्ड हो रहा है, तो ये यह प्रदर्शित करता है कि हमारी जो फसल है वो आनुवंशिक रूप से रूपांतरित हो चुकी है या जो हमारी क्रॉप है वो जेनेटिकली मॉडिफाई हो चुकी है।
उसके बाद हम लोग लागत की तुलना करेंगे। जो कॉस्ट है, अलग अलग टेस्ट हमने किए तीन प्रकार के, उनकी कॉस्ट का जो कंपैरिजन है या तुलना है वो हम लोग यहाँ पे करेंगे। तो तीन प्रकार के जो टेस्ट हैं वो हम लोग करते हैं। एक तो पीसीआर टेस्ट है, स्ट्रिप टेस्ट है और दूसरा है एलिजा टेस्ट। पीसीआर टेस्ट की बात करें तो प्रति जो परीक्षण या टेस्ट इसका खर्च आता है वो ढाई सौ से पाँच सौ रुपये आता है। स्ट्रिप टेस्ट की बात करें तो 10 से 20 रुपये प्रति टेस्ट जो है वो इसका खर्च आता है, ठीक है, जो कि बहुत ही कम है। जबकि एलिजा टेस्ट की बात करें तो 20 से 150 रुपये प्रति टेस्ट जो है वो खर्च आता है। तो उसका मतलब सबसे सस्ता जो टेस्ट है वो है लेटरल फ्लो स्ट्रिप टेस्ट और सबसे महंगा जो टेस्ट है वो है पीसीआर बेस्ड टेस्ट, ठीक है। तो ये हमने कॉस्ट कंपैरिजन किया या लागत की तुलना की। उसके बाद लास्ट में हम लोग करेंगे आनुवंशिक अरूपांतरित फसलों में पराजीन संदूषण, जो transgene contamination in non GM crops. Non GM crops का मतलब जो सामान्य फसलें होती हैं या नॉर्मल क्रॉप्स होती हैं, उनमें जो ट्रांसजीन है या जो पराजीन है उसका संदूषण या कंटेमिनेशन किस तरह से हो सकता है। तो अगर हम जीएम फसल और नॉन जीएम फसल यानी जो सामान्य फसल होती है, इन दोनों फसलों को खेत में साथ साथ उगाते हैं या एक साथ इनको ग्रो करवाते हैं, तो जो जीएम फसल है या जीएम क्रॉप है उसका जो अवांछित परागकण होगा या अनडिजायर्ड पॉलन ग्रेन होगा वो नॉन जीएम फसल को परागित कर सकता है। नॉन जीएम फसल यानी जो सामान्य फसल है उसको परागित कर सकता है, पॉलिनेट कर सकता है। इससे होगा क्या, जो नॉन जीएम फसल होगी या सामान्य फसल जो होगी उसकी किस्म की जो आनुवंशिक शुद्धता है या उसकी वैरायटी की जो जेनेटिक प्योरिटी है उसमें कमी आ जाती है या उसकी हानि हो जाती है, ठीक है। और इससे होगा क्या, ये जो नॉन जीएम फसल या सामान्य फसल की जो किस्म होगी वो नष्ट हो जाएगी या डिस्ट्रॉय हो जाएगी। और इसी को ही हम लोग क्या बोलते हैं, contamination in non GM crops या transgene contamination in non GM crops, ठीक है। इसके अलावा जो जीएम फसलें या क्रॉप्स होती हैं वो सॉइल के अंदर या मृदा के अंदर कुछ ऐसे केमिकल्स को रिलीज करती हैं, कुछ ऐसे रसायनों को छोड़ती हैं जो रसायन हार्मफुल होते हैं या घातक होते हैं। किसके लिए? नॉन जीएम फसलों के लिए या सामान्य फसलों के लिए। तो इन सामान्य फसलों पर विपरीत प्रभाव या एडवर्स इफेक्ट जो है वो इन रसायनों के द्वारा डाला जाता है। तो ये दो मेन एडवर्स इफेक्ट या विपरीत प्रभाव रहते हैं जो कि ट्रांसजीन कंटेमिनेशन में आते हैं या पराजीन संदूषण के अंदर लिए जाते हैं। तो ये था अभी अपना आज का लेक्चर।